हेलो दोस्तों आपको स्वागत है मेरे यूटूब चैनल पिंकी के ढावे में आज की रेस्पी में हम बनाएंगे प्यास के प्राथे प्यास के प्राथे आपने बहुत बनाए होगे लेकिन बनाते समय वह फट जाते हैं आज आपको मैं एक ऐसा तरीका बताऊंगे जिससे प्यास के प्राथे आपके बनाते समय बिल्कुट भी नहीं फटिंगी खाने में भी आपको पेस्टी लगेंगे चलिए बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हम प्राथे बनाने के लिए एक कटोरी आटा लेंगे चोटी वाली आधा टी स्पून और हमारा आटा बुद कर त्यार हो गया है और प्राथे के लिए अब हम फीलिंग त्यार करेंगे सबसे पहले बताते हैं आपको वो ट्रीक जिससे आप प्यास के प्राथे नहीं फटेंगे मैंने ये प्यास दो मीडियम साइज की प्यास ली हैं जिसको मैंने बारी काट लिया है और उसमें एक टी स्पून नमक डालके इसको पंदर मिनट के लिए रख दिया जिससे इसमें एक्स्ट्रा जो पानी होता है वो हमारा निकल जाएगा और हम अब इसको पानी इसको यही वो ट्रीक है जिससे आपके प्यास के प्रांठे बिल्कुल भी नहीं पटेंगे सबसे पहले हम इसमें डालेंगे दो हरी मिर्ज कटे हुई वन फोर्ट लाल मिर्ज वन फोर्ट चाट मसाला टू पिंच हींग अब इसे मिक्षर को हम मिला लेंगे और फ्रेंट्स इसमें नमक डालने की ज़रुत नहीं है क्योंकि हमने पहले ही इसमें इसना एक्स्टर नमक डाल जाथा है कि वो निचोड़ने के बाद भी हमें ज़रुत नहीं है अब डालने की यह फीलिंग हमारी बनका तेयार हो चुकी है चलिए अब पराठा बनाना शुरू करते हैं आटा हमारा सॉफ्ट हो गया है अब हम प्याज के पराठे बनाना शुरू करेंगे और मैंने गैस पर तवा रख दिया है गरम होने के लिए अब हम पराठे बनाने के लिए पेडिय बनाइंगे हम इसमें अपनी फीलिंग भरेंगे और फीलिंग भरते भी धियान रखना है कि इधर बाहा न निकले और हमारी फोल्ड करते में लोई फटे नहीं कि अच्छे से हम इसको इसका मुझ को बंद करेंगे आप लोई को थोड़ा हाथ से इस तरह बना लिया करो जिससे की प्रांठे थोड़ा सा फटते कम हैं फिर कि अब हम इसको धीरी-धीरी हलके हलके आतों से इसको बेलेंगे अब यह हमारा परांठा सिख गया है इस पर उपर से हम अब इसपा लिए लगाएंगे दोस्तों मैंने देशीगी का यूज करा है देशीगी के प्रांठों का टेस्ट कुछ अलगी आता है दोस्तों हमारे परांठे बनकर त्यार हो चुके हैं ना तो यह कहीं से फटे हैं और आप इस तरह के परांठे बनाकर एक बार जरू देखिए और आप कमेंट करके बताइए कि मेरे परांठे कैसे लगे आपको खाने में टेस्टी लगे कैसे लगे और लाइक करके बताएं शेर करके बताएं और सब्सक्राइब भी करें